Hello and welcome back to our YouTube channel IQ mentor. मैं हूं Tarun yadav और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है then subscribe the IQ mentor now. So guys, आप लोगों को पता है कि उत्तर प्रदेश लेखपाल की वैकेंसी आ चुकी है, उत्तर प्रदेश POLICE की वैकेंसी आ चुकी है, GROUP-D की परीक्षाएं बहुत जल्द होने वाली है, सुपर STET की 17,000 पदों पर भर्तियां होने वाली है, साथ ही साथ एसएससी की बहुत सारी पेंडिंग परीक्षाएं अब शुरू हो चुकी हैं और आगामी बहुत सारी प्रतियोगी परीक्षाएं होने वाली है। इन सभी को ध्यान में रखते हुए आप लोगों के लिए हम करंट अफेयर का ये सेशन लेकर के आए हैं। आज तारीख है 13 जनवरी 2022 और 13 जनवरी से जितने भी इंपॉर्टेंट आपके करंट अफेयर क्वेश्चन बनेंगे उनको तो डिस्कस करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ इसमें आपको जीके, जीएस और स्टैटिक जीके की भी भरमार देखने को मिलेगी, जो कि आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। खासकर उन बच्चों के लिए तो ये सेशन रामबाण रहने वाला है जो लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, जो POLICE की तैयारी कर रहे हैं, जो GROUP-D की, सुपर STET की, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं। तो कॉपी और पेन हाथ में लेके बैठ जाना, हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट को, इंपॉर्टेंट फैक्ट को नोट करते हुए जाना। हमारे कराए गए इंपॉर्टेंट कॉन्टेंट से, हमारे ही द्वारा बताए गए करंट अफेयर के क्वेश्चन से बाहर आपका किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं में कोई भी क्वेश्चन नहीं आने वाला। तो इतनी मेहनत के लिए वीडियो को एक लाइक, एक शेयर जरूर करना, साथ ही साथ चैनल पे पहली बार आए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करना। और चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के करंट अफेयर सेशन की और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो हमारा पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है, जनवरी 2022 में भारतीय रिजर्व बैंक ने वित्तीय परिदृश्य पर ध्यान केंद्रित करने के लिए किस विभाग की स्थापना की है? तो दोस्तों जनवरी 2022 में भारतीय रिजर्व बैंक ने वित्तीय परिदृश्य पर ध्यान केंद्रित करने के लिए फिटनेस विभाग की स्थापना की है। किसकी? फिटनेस विभाग की स्थापना की है। और दोस्तों इसकी स्थापना आर्थिक क्षेत्र में आने वाली तकनीकी समस्याओं के निवारण के लिए की गई है। अब यहां पे बात की गई है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की, तो आइए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो एक क्वेश्चन आपका बनेगा कि रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो रिजर्व बैंक की स्थापना दोस्तों 1 अप्रैल, कब? 1 अप्रैल 1935 को हुई थी रिजर्व बैंक की स्थापना। 1 अप्रैल 1935 को रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी। ठीक है, एक क्वेश्चन आपका यह भी बनेगा कि रिजर्व बैंक की स्थापना किसकी सिफारिश पर हुई थी या किस आयोग की सिफारिश पर रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी? तो दोस्तों उस आयोग का नाम है यंग हिल्टन आयोग। क्या है? यंग हिल्टन आयोग। यंग हिल्टन आयोग की सिफारिश पर ही दोस्तों रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। एक क्वेश्चन और बनेगा कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि आरबीआई का प्रारंभिक मुख्यालय कहां था? तो आरबीआई का प्रारंभिक मुख्यालय दोस्तों आपके कलकत्ता में था। कहां पे था? कलकत्ता में था। अगर एग्जाम में पूछ ले कि आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का वर्तमान मुख्यालय कहां है, तो वर्तमान मुख्यालय दोस्तों मुंबई में है। कहां पे है? मुंबई में है। और जो सबसे पहला मुख्यालय था वो कहां पे था, यानी कि प्रारंभिक मुख्यालय कहां था? तो कोलकाता में। वर्तमान में कहां है? तो मुंबई में है। किसकी सिफारिश से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई है? तो यंग हिल्टन आयोग की सिफारिश से। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई है? तो इसकी स्थापना मैंने आपको बता दिया 1 अप्रैल 1935 को हुई है। कब? 1 अप्रैल 1935 को हुई है। आइए कुछ अन्य सवालों को भी जान लेते हैं।
एक क्वेश्चन आपका यह बनेगा कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पहले गवर्नर कौन थे? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पहले गवर्नर का नाम है दोस्तों ओसबोर्न स्मिथ। क्या नाम है? Osborne Smith. यहां पे मैं लिख दे रहा हूं, इसको नोट जरूर कर लेना। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पहले गवर्नर का नाम है ओसबोर्न स्मिथ। इसके अलावा एक क्वेश्चन और बन सकता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? तो भारतीय गवर्नर का नाम है दोस्तों सीडी देशमुख। क्या नाम है? सीडी देशमुख नाम है। इसको भी नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट पॉइंट बनेगा, ठीक है ना। इसके अलावा दोस्तों एक क्वेश्चन आपका और बन सकता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो दोस्तों रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ है। कब? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण हुआ है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट को नोट करते हुए जाना, क्योंकि इन सभी से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में कई बार बने हैं, इस वजह से ये सारे पॉइंट्स कराए जा रहे हैं, नोट करते हुए जरूर चलना। और चलिए अब बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। वीडियो पसंद आ रही हो, कॉन्टेंट दमदार लग रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, शेयर बिल्कुल करना बिल्कुल नहीं भूलना है, सबसे लोगों तक शेयर करना है, सब्सक्राइब भी करते हुए चलना चैनल को। चलिए पहला क्वेश्चन क्या, दूसरा क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि 10 से 16 जनवरी 2022 तक किस राज्य में गंगा सागर मेले का आयोजन किया जा रहा है? तो दोस्तों 10 से 16 जनवरी 2022 तक पश्चिम बंगाल में, कहां पे? पश्चिम बंगाल में गंगा सागर मेले का आयोजन किया जा रहा है। और दोस्तों पश्चिम बंगाल में गंगा सागर द्वीप पर इसका आयोजन होगा। कहां पे? पश्चिम बंगाल में गंगा सागर द्वीप पर इसका आयोजन होगा, ठीक है। अब दोस्तों यहां पे मेले की बात की गई है तो एक मेला ऐसा है जहां से आपके एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन बने हैं, तो उसको भी जरा नोट कर लो। तो उस मेले का नाम है क्या है? अंबुबाची, अंबुबाची मेला। ये कई बार आपके एग्जाम में रिपीट हुआ क्वेश्चन है, इसलिए मैं बता रहा हूं। अंबुबाची मेला कहां होता है? तो अंबुबाची मेला दोस्तों आपके असम में आयोजित किया जाता है। कहां पे? असम में आयोजित किया जाता है। और कहां आयोजित किया जाता है? तो कामाख्या देवी के मंदिर में आयोजित किया जाता है। कामाख्या देवी के मंदिर में आपके अंबुबाची मेला आयोजित किया जाता है। और अंबुबाची जो मेला है ये असम में लगा करता है। कई बार एग्जाम में पूछा है, लगभग 10 बार से ज्यादा ये क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, इसलिए इस क्वेश्चन को नोट कर लेना। अब दोस्तों ये जो गंगा सागर मेला है यह आयोजित हो रहा है पश्चिम बंगाल में, तो पश्चिम बंगाल की सीएम कौन है? तो ममता बनर्जी हैं, आप जानते हैं। पश्चिम बंगाल की राजधानी क्या है? तो कोलकाता है, ये भी आप जानते हैं। लेकिन इतना सिंपल क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में नहीं पूछता है कि भाई उत्तर प्रदेश की राजधानी बताओ, पश्चिम बंगाल की राजधानी बताओ, ये सब आउटडेटेड हो चुका है। अब इस तरीके के क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं पूछा जाता। क्वेश्चन क्या बनेगा वो मैं आपको बताता हूं। क्वेश्चन आपका बनेगा फोर्ट विलियम कहां पे है? क्या फोर्ट विलियम कहां पे है? तो फोर्ट विलियम दोस्तों आपकी पश्चिम बंगाल में ही है। पश्चिम बंगाल के कहां पे? कोलकाता में है। कोलकाता में फोर्ट विलियम है, ठीक है ना। इसके अलावा एक क्वेश्चन और आप लोगों से बनेगा कि जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहां है? तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय भी आपके कोलकाता में है। कोलकाता आपका कहां पे है? पश्चिम बंगाल में है, ठीक है ना। क्वेश्चन आपका एग्जाम में बनेगा कि जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक कौन है? तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक का नाम है दोस्तों धृति। क्या नाम है? धृति बनर्जी नाम है।
इसको नोट कर लेना। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक का नाम है धृति बनर्जी। इसके अलावा दोस्तों एक क्वेश्चन पूछ लेता है कि जल्दापारा ये सुंदरबन नेशनल पार्क कहां पे है? तो दोस्तों जल्दापाड़ा और सुंदरबन नेशनल पार्क आपके पश्चिम बंगाल में है, ठीक है ना। इसके अलावा एक क्वेश्चन अलग से नोट कर लो मेरी तरफ से, वो क्या है? Operation, operation my Saheli, operation my Saheli कहां आयोजित हुई है या किसने आयोजित किया है? तो दक्षिण पूर्वी रेलवे के द्वारा इसको आयोजित किया गया है ऑपरेशन माई सहेली को। इसको नोट कर लेना, क्वेश्चन बन सकता है मे बी, ठीक है ना, लेकिन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये पॉइंट, लेकिन फिर भी अलग से नोट जरूर कर लेना। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है दोस्तों कि देश में पहली बार स्टार्टअप इंडिया नवाचार सप्ताह का आयोजन किया जा रहा है, तो कब किया जा रहा है? तो दोस्तों देश में पहली बार स्टार्टअप इंडिया नवाचार सप्ताह का आयोजन 10 से 16 जनवरी के बीच किया जा रहा है। कब? 10 से 16 जनवरी के बीच किया जा रहा है। स्टार्टअप निवेशक और बैंक, क्या स्टार्टअप निवेशक और बैंक आदि को एक मंच पर लाना ही इसका उद्देश्य है और पीयूष गोयल, गोयल के द्वारा इसकी शुरुआत की गई है। किसके द्वारा? पीयूष गोयल के द्वारा इसकी शुरुआत की गई है स्टार्टअप इंडिया नवाचार सप्ताह की। चलिए कुछ अन्य सवालों को भी जान लेते हैं जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं। एक क्वेश्चन आपका ये बनेगा कि समृद्ध पोर्टल अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है, समृद्ध पोर्टल किसने जारी किया है? तो समृद्ध पोर्टल को दोस्तों दूरसंचार, किसने? दूरसंचार मंत्रालय ने, अ, जारी किया है समृद्ध पोर्टल को, ठीक है ना। इसके अलावा एक क्वेश्चन और बन सकता है कि यूनिकॉर्न के मामले में भारत किस स्थान पे है? तो यूनिकॉर्न के मामले में भारत तीसरी रैंक पे है, यानी थर्ड स्थान पर है। एक क्वेश्चन और बनेगा कि राष्ट्रीय युवा महोत्सव कब आयोजित किया जा रहा है? तो राष्ट्रीय युवा महोत्सव दोस्तों 12 से 16 जनवरी के बीच आयोजित किया जा रहा है। 12 से 16 जनवरी के बीच आयोजित किया जा रहा है। कहां पे इसका आयोजित हो, आयोजित होगा? तो इसका आयोजन दोस्तों पौंडीचेरी में होगा। कहां पे होगा? पौंडीचेरी में इसका आयोजन होगा राष्ट्रीय युवा महोत्सव का, ठीक है। इसके अलावा एक क्वेश्चन और बनेगा कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत की रैंकिंग क्या है? तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत की रैंकिंग 46 है, ठीक है ना। इसके अलावा एक क्वेश्चन आप अलग से नोट कर लो, अंतरराष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतरराष्ट्रीय युवा दिवस दोस्तों आपका 12 अगस्त को मनाया जाता है। और इसके अलावा दोस्तों विश्व हाथी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व हाथी दिवस, विश्व हाथी दिवस भी आपका 12 अगस्त को ही मनाया जाता है। तो ये दोनों पॉइंट्स को भी नोट कर लेना कि अंतरराष्ट्रीय युवा दिवस 12 अगस्त तो विश्व हाथी दिवस भी 12 अगस्त को मनाया जाता है। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट करते हुए चलना। चलिए अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2022 में किस देश में कोरोना वायरस के नए संस्करण या नया वेरिएंट डेल्टा क्रोन की पहचान की गई है? तो दोस्तों जनवरी 2022 में साइप्रस में, कहां पे? साइप्रस में कोरोना वायरस के नए संस्करण डेल्टा क्रोन की पहचान की गई है। चलिए अब कुछ अन्य सवालों को भी जान लेते हैं जहां से एग्जाम में आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। एक क्वेश्चन बनेगा दोस्तों म्यूकर माइकोसिस। तो दोस्तों म्यूकर माइकोसिस को हम लोग ब्लैक फंगस के नाम से जाना करते हैं। किस नाम से? ब्लैक फंगस के नाम से जाना करते हैं म्यूकर माइकोसिस को, ठीक है ना। इसके अलावा कैडिडोसिस के नाम से किसे जानते हैं? तो कैडिडोसिस के नाम से दोस्तों हम लोग व्हाइट फंगस को जाना करते हैं। किसको जाना करते हैं? व्हाइट फंगस को जाना करते हैं। और अभी प्रेजेंट टाइम कोरोना का एक नया वेरिएंट ओमिक्रॉन वेरिएंट बहुत तेजी से फैल रहा है। तो ओमिक्रॉन वेरिएंट को किस नाम से जानते हैं? तो ओमिक्रॉन वेरिएंट को दोस्तों हम लोग B one one five two nine five two nine के नाम से जाना करते हैं। B one one five two nine के नाम से जाना करते हैं, ठीक है ना। चलिए एक क्वेश्चन और जान लो जो एग्जाम में बने हैं, दो तीन बार पूछा जा चुका है, वो क्या है? मॉस्क्विरिक्स। क्या नाम है? मॉस्क्विरिक्स। ये है क्या चीज? तो मॉस्क्विरिक्स दोस्तों मलेरिया की पहली वैक्सीन है, ठीक है ना। क्वेश्चन ये उठता है कि मलेरिया किससे होता है? तो दोस्तों मलेरिया प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ के कारण होता है। किसके कारण? प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ के कारण मलेरिया हुआ करता है। और मलेरिया की पहली वैक्सीन का नाम क्या है? तो उसका नाम है मास्क्विरिक्स, ठीक है ना। चलिए अब बढ़ते हैं हमारे आगे की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ, और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 मेलबर्न समरसेट वन में किसने पुरुष एकल टेनिस खिताब जीता है? तो दोस्तों राफेल नडाल ने जीता है। जी हां दोस्तों, 2022 मेलबर्न समरसेट वन में राफेल नडाल ने पुरुष एकल टेनिस खिताब जीता है। अगर एग्जाम में पूछा जाए कि मेलबर्न समरसेट वन में महिला एकल में किसने टेनिस खिताब जीता है, तो महिला एकल में दोस्तों जिमोना हालेप ने जीता है। किसने? जिमोना हालेप ने जीता है। चलिए कुछ अन्य सवालों को भी जान लेते हैं जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं। तो एक क्वेश्चन आपका तो यह बनेगा कि अभी हाल ही में अमेरिकन ओपन 2021 के पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता है? तो अमेरिकन ओपन 2021 के पुरुष वर्ग के खिताब दोस्तों डेनियल मेदवेदेव ने जीता है। किसने? डेनियल मेदवेदेव ने जीता है और ये रशिया के खिलाड़ी हैं। एक क्वेश्चन एग्जाम में और बनेगा कि अमेरिकन ओपन 2021 महिला वर्ग का खिताब किसने जीता है? तो अमेरिकन ओपन 2021 महिला वर्ग का खिताब दोस्तों एम्मा रादुकानु ने जीता है, जो कि यूके की खिलाड़ी हैं। एक क्वेश्चन और बन सकता है कि हाल ही में आयोजित डेविस कप का खिताब किसने जीता है? तो डेविस कप का खिताब रशिया ने जीता है। इसके अलावा लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स 2021 का खिताब किसने जीता है? तो लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स 2021 का खिताब दोस्तों राफेल नडाल ने जीता है। किसने जीता है? राफेल नडाल ने जीता है। चलिए अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 10 जनवरी 2022 को इंडिया स्किल्स 2021 नेशनल प्रतियोगिता में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो 10 जनवरी 2022 को इंडिया स्किल्स 2021 नेशनल प्रतियोगिता में उड़ीसा राज्य शीर्ष पर रहा है। दोस्तों यह प्रतियोगिता एक राष्ट्रीय प्रतियोगिता है और इसे राष्ट्रीय कौशल विभाग, माफ करना, राष्ट्रीय कौशल विकास निगम के द्वारा आयोजित किया जाता है इंडिया स्किल्स 2021 को। चलिए कुछ अन्य सवालों को भी जा कवर कर लेते हैं जहां से एग्जाम में आपके क्वेश्चन बनेंगे। एक क्वेश्चन आपका बनेगा कि बिरसा मुंडा स्टेडियम कहां पे है? तो बिरसा मुंडा स्टेडियम दोस्तों राउरकेला में है। कहां पे है? राउरकेला में है। और राउरकेला कहां पे है? तो राउरकेला आपका उड़ीसा में है, ठीक है ना, बिरसा मुंडा स्टेडियम। इसके अलावा दोस्तों एक क्वेश्चन और बन सकता है आपका कि धनु यात्रा पर्व, रज पर्व और जगन्नाथ रथ यात्रा कहां मनाया जाता है? तो दोस्तों धनु यात्रा पर्व हो, चाहे वो रज पर्व हो, चाहे जगन्नाथ रथ यात्रा हो, ये सारे के सारे आपके उड़ीसा में मनाया जाता है। कहां पे? उड़ीसा में। इसके अलावा दोस्तों एक क्वेश्चन आपका और बन सकता है कि विजय हजारे ट्रॉफी, कौन सा? विजय हजारे ट्रॉफी की बात की जाए तो विजय हजारे ट्रॉफी को किसने जीता है? तो हिमाचल प्रदेश ने जीता है, एचपी यानी कि हिमाचल प्रदेश ने जीता है। एक क्वेश्चन और बनेगा कि कोणार्क का किस क्या है, कोणार्क का सूर्य मंदिर कहां पर है? तो कोणार्क का सूर्य मंदिर दोस्तों ये भी आपके उड़ीसा में है। कहां पे है? उड़ीसा में है। एक क्वेश्चन आपका और बनेगा दोस्तों कि किस वंश के शासक ने कोणार्क का सूर्य मंदिर बनवाया है? तो कोणार्क के कोणार्क के माफ करना उड़ीसा के कोणार्क के सूर्य मंदिर को गंग वंश, किसने? गंग वंश के नरसिंह देव प्रथम के द्वारा बनवाया गया है। गंग वंश के नरसिंह देव प्रथम के द्वारा इसे बनवाया गया है कोणार्क मंदिर, जो कि उड़ीसा में है। मैं यहां पे नाम लिख दे रहा हूं, इसको नोट कर लेना, नरसिंह वर्मन, नरसिंह वर्मन, नरसिंह वर्मन प्रथम ने क्या किया है, कोणार्क का सूर्य मंदिर का निर्माण करवाया है, जो कि आपके उड़ीसा में है, ठीक है ना। एक क्वेश्चन और नोट कर लो कि सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के विजेता कौन है? तो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के विजेता दोस्तों आपके तमिलनाडु है। कौन है? तमिलनाडु है, इसको भी नोट कर लेना। इसके अलावा एक क्वेश्चन और बनेगा कि हाल ही में हुए डूरंड कप को किसने जीता है? कौन सा cup? Durand cup. Durand cup दोस्तों फुटबॉल से संबंधित है, तो डूरंड कप को किसने जीता है? तो गोवा ने जीता है। किसने जीता है? गोवा ने जीता है। इसके अलावा दोस्तों आइस हॉकी चैंपियनशिप किसने जीता है? तो आइस हॉकी चैंपियनशिप को दोस्तों आईटीबीपी ने जीता है। किसने जीता है? आईटीबीपी ने जीता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 11 जनवरी 2022 को किस भारतीय नौसेना युद्धपोत पर ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के उन्नत संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है? तो दोस्तों 11 जनवरी 2022 को आईएनएस विशाखापत्तनम में भारतीय नौसेना युद्धपोत पर ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के उन्नत संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। दोस्तों ब्रह्मोस को किन दो देशों ने मिलकर बनाया है? तो ब्रह्मोस मिसाइल को दोस्तों भारत और रशिया, इन दोनों देशों ने मिलकर के बनाया है। अब दोस्तों यहां पे बात की जा रही है मिसाइल्स की, तो आइए कुछ अन्य मिसाइल्स के बारे में भी जान लेते हैं। तो एक मिसाइल्स का नाम बहुत ही ज्यादा प्रचलित है, प्रलय मिसाइल, ठीक है ना। तो प्रलय मिसाइल क्या है? तो दोस्तों ये सतह से सतह पर वार करने वाली मिसाइल है। कहां से? सतह से सतह तक मार करने वाली मिसाइल है। इसके अलावा एक मिसाइल का नाम और आप लोगों को जान ध्यान में रखना है, वो है जिरकोन मिसाइल। कौन सी? जिरकोन मिसाइल। तो दोस्तों जिरकोन मिसाइल जो है, इसकी खास बात यह है कि पहली बात तो यह कि ये एक हाइपरसोनिक है। क्या है? हाइपरसोनिक मिसाइल है। और दूसरी बात यह है कि जिरकोनिक मिसाइल को रशिया ने विकसित किया है। किसने बनाया है? रशिया ने विकसित किया है जिरकोन, जिरकोन मिसाइल को, ठीक है ना। इसके अलावा एक क्वेश्चन और बनेगा दोस्तों, आईएनएस विक्रांत, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आईएनएस विक्रांत की यहां पे अगर मैं बात करूं तो दोस्तों ये भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत है आईएनएस विक्रांत। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूं आईएनएस विराट की, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आईएनएस विराट जो है दोस्तों, इसको हम लोग ग्रेट ओल्ड लेडी के नाम से जाना करते हैं, ग्रेट ओल्ड लेडी के नाम से भी हम लोग जाना करते हैं आईएनएस विक्रांत को। लेकिन अभी हाल ही में आईएनएस विक्रांत को, माफ करना, आईएनएस विराट को इसे डिसकमीशन कर दिया है, यानी सेना ने इसको उपयोग करना अब बंद कर दिया है। और आईएनएस विराट को हम लोग ग्रेट ओल्ड लेडी के नाम से भी जाना करते हैं, ठीक है ना। और आईएनएस विक्रांत के बारे में बताऊं तो भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत है। और जिरकोन मिसाइल के बारे में मैंने आपको बता ही दिया कि यह हाइपरसोनिक मिसाइल है और इसे रशिया ने बनाया है। प्रलय मिसाइल तो जानी गई है, सतह से सतह पे मार करने वाली मिसाइल है। और ब्रह्मोस मिसाइल को भारत और रशिया ने, इन दोनों देशों ने मिलकर के बनाया है। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ, और नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में चर्चा में रहा दरवाजा गैस क्रेटर, क्या है? हाल ही में रहा, हाल ही में चर्चा में रहा दरवाजा, जिसको कि हम लोग गैस क्रेटर के नाम से जानते हैं, गेटवे टू हेल के नाम से भी जाना करते हैं, या नर्क के द्वार के नाम से भी जाना करते हैं। तो ये कहां स्थित है? तो दोस्तों ये ग्रेट क्रेटर या गेट गेटवे टू हेल या नर्क का द्वार, ये दरवाजा दोस्तों आपके तुर्कमेनिस्तान में है। कहां पे है? तुर्कमेनिस्तान में है। और दोस्तों इस दरवाजे से पिछले 50 सालों से इस क्रेटर से सीधे मीथेन गैस निकल रही है, जिसकी वजह से लगातार यहां पर आग निकल रही है। और इसके अलावा तुर्कमेनिस्तान की सरकार ने अब इसे बंद करने का बंद करने का निर्णय लिया है। और दोस्तों ये कहां पे है? तो ये काराकुम रेगिस्तान में स्थित है। कहां पे स्थित है? काराकुम रेगिस्तान में स्थित है, ठीक है ना। चलिए कुछ अन्य सवालों को भी कवर कर लेते हैं। तो एक क्वेश्चन बनेगा आपका डस्ट लीक। क्या बनेगा? Dust leak. Dust leak जो है दोस्तों ये एक युद्धाभ्यास है जो कि भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में हुआ करता है। किसके बीच में हुआ करता है? इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में हुआ करता है। इसके अलावा दोस्तों अब मैं बात करूं किसकी, खंजर की। किसकी बात करूं, खंजर की। तो खंजर भी दोस्तों एक प्रकार का युद्ध अभ्यास है और जो किसके बीच हुआ करता है, तो खंजर युद्ध अभ्यास दोस्तों भारत यानी कि इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में हुआ करता है। किसके बीच में होता है, किर्गिस्तान के बीच में हुआ करता है खंजर युद्ध अभ्यास। अब बात करूं किसकी, काजिंद की। तो काजिंद युद्ध अभ्यास किसके बीच में होता है, तो ये भारत और कजाकिस्तान के बीच में होता है। किसके बीच में दोस्तों होता है, भारत यानी कि इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में हुआ करता है। ये तीनों युद्ध अभ्यास बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। डस्टलिक युद्ध अभ्यास भारत और उज्बेकिस्तान, खंजर युद्ध अभ्यास भारत और किर्गिस्तान और काजिंद युद्ध अभ्यास भारत और कजाकिस्तान के बीच, ठीक है ना। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या कह रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चेन्नई एयरपोर्ट को वर्ष 2021 के लिए ऑन टाइम परफॉर्मेंस के लिए कौन सा स्थान दिया गया है? तो चेन्नई एयरपोर्ट को वर्ष 2021 के लिए ऑन टाइम परफॉर्मेंस के लिए आठवां स्थान दिया गया है, यानी कि एट्थ रैंक पर चेन्नई एयरपोर्ट है, ठीक है ना। क्वेश्चन अगर पूछा जाए कि इस रैंक में यानी कि ऑन टाइम परफॉर्मेंस रैंकिंग में पहले नंबर पे कौन है, तो पहले नंबर पे दोस्तों आपका अमेरिका है। कौन है? अमेरिका है। अमेरिका का कौन सा एयरपोर्ट है? तो अमेरिका का दोस्तों मियामी एयरपोर्ट। कौन सा? अमेरिका का मियामी एयरपोर्ट इस इंडेक्स में पहले नंबर पे है, ठीक है ना, इस रैंकिंग में पहले नंबर पे है। तो चलिए कुछ अन्य रैंकिंग को भी जान लेते हैं जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं। तो वो पहला क्वेश्चन ये आपका ये बन सकता है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत किस स्थान पे है। तो दोस्तों ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत 101वें स्थान पे है। किस स्थान पे है? 101वें स्थान पे है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करूं एशिया पावर इंडेक्स में भारत की रैंकिंग क्या है, तो एशिया पावर इंडेक्स में भारत चौथे नंबर पे है। किस नंबर पे है? चौथे नंबर पे है। इसके अलावा अगर बात करूं कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत की रैंकिंग क्या है, तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम रैंकिंग में भारत की, की जो भारत का जो स्थान है वो एक सौ बयालीसवां नंबर पे है। किस नंबर पे है भारत? 142वें नंबर पे है। इसके अलावा मैं अगर बात करूं कि गोपीनाथ बारदोलाई एयरपोर्ट कहां पर है, तो गोपीनाथ बारदोलाई एयरपोर्ट दोस्तों आपके असम में है, ठीक है ना। इसके अलावा एक क्वेश्चन और बन सकता है कि रोल ऑफ एक्सीलेंस पुरस्कार किस एयरपोर्ट को मिला है, तो रेल रोल ऑफ एक्सीलेंस पुरस्कार दोस्तों कोचिन एयरपोर्ट को, किसको? कोचिन एयरपोर्ट को मिला है, ठीक है ना। चलिए अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या कह रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि आईपीएल 2022 और 23 के लिए कौन सी कंपनी टाइटल स्पॉन्सर होगी। तो दोस्तों उस कंपनी का नाम है टाटा ग्रुप। जी हां दोस्तों, आईपीएल 2022-23 के लिए टाटा ग्रुप टाइटल स्पॉन्सर होगी और इस बार आईपीएल में दो नई टीमों को शामिल किया गया है, लखनऊ की टीम को और अहमदाबाद की टीम को शामिल किया गया है, ठीक है ना।
अब चलिए आईपीएल से बनने वाले कुछ अन्य सवालों को जान लेते हैं। तो एक क्वेश्चन आपका बनेगा कि आईपीएल 2021 के विजेता कौन थे? तो आईपीएल 2000 विजेता के थे, विजेता थे सीएसके यानी चेन्नई सुपर किंग्स, ठीक है ना। इसके अलावा दोस्तों एक क्वेश्चन आपका और बनेगा कि आईपीएल के चौदहवें संस्करण का सबसे महंगा खिलाड़ी कौन था? तो दोस्तों आईपीएल के सब चौदहवें संस्करण का सबसे महंगा खिलाड़ी का नाम है दोस्तों क्रिस मॉरिस। क्रिस मॉरिस, क्या नाम है? क्रिस मॉरिस नाम है, जो कि आईपीएल के चौदहवें संस्करण का सबसे महंगा खिलाड़ी है। एक क्वेश्चन और बन सकता है आपका कि सर्वाधिक आईपीएल किस टीम ने जीता है? तो सर्वाधिक आईपीएल दोस्तों मुंबई इंडियंस ने जीता है। किसने जीता है? मुंबई इंडियंस ने जीता है। एक क्वेश्चन और बनेगा कि आईपीएल के चौदहवें संस्करण में ऑरेंज कैप, कौन सा कैप? ऑरेंज कैप किसे मिला है? तो ऑरेंज कैप दोस्तों ऋतु गायकवाड़ को मिला है। किसको मिला है? ऋतु, माफ करना, ऋतुराज गायकवाड़ को मिला है। ऋतुराज गायकवाड़ को मिला है आईपीएल के चौदहवें संस्करण में ऑरेंज कप। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करूं कि आईपीएल के चौदहवें संस्करण में पर्पल कैप किसको मिला है, तो पर्पल कैप दोस्तों आपके हर्षल पटेल को मिला है। किसको मिला है? हर्षल पटेल को मिला है, ठीक है ना, आईपीएल के चौदहवें संस्करण में पर्पल कैप। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के most important current affair question. उम्मीद करता हूं सेशन पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो सेशन को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। चैनल पहली बार आया हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल नहीं भूलना है। और अगर आप इन वीडियोस की पीडीएफ पाना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका नाम है IQ mentor एग्जाम वर्ल्ड, और इसी नाम से हमारा फेसबुक पेज भी है। दोनों जगह पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। हर जगह पर आपको हमारे वीडियोस के link, PDF, upcoming examination detail, vacancies की detail, coaching material, test material, study material, बहुत कुछ आप फ्री में आप वहां से आप प्राप्त कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप पर्सनली हमसे कांटेक्ट करना चाहते हो या कोई पेड कोर्स लेना चाहते हो 80% डिस्काउंट में, या कोई किसी भी एग्जाम से रिलेटेड आपको नोट्स चाहिए या कोई सजेशन चाहिए तो आप हमसे पर्सनली रूबरू हो सकते हैं। नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कैपिटल लेटर में JOIN ज्वाइन लिख करके मैसेज करना होगा, हम आपको डायरेक्टली वहां पर इंटरेक्ट कर लेंगे। इसके अलावा आप हमारे इंस्टाग्राम पेज IQ mentor को भी फॉलो करें, वहां पर हमारे पोस्ट और रील्स के माध्यम से डेली कुछ नया बेहतरीन जानने और सीखने को आपको मिलने वाला है। तो चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, वीडियो को शेयर करते रहिए। जय हिंद दोस्तों।